ओम शांतिंग आज पचीस अप्रेल दो हजार चौपेस बाबा के महवक्षे हैं मीथे बच्चे यह पुरुष उत्तम युग ही गीता एपिसोड है इसमें ही तुमें पुरुषार्थ कर उत्तम पुरुष अर्थात देवता बनना है प्रश्न है किस एक बात का सदा ध्यान रहे तो बेड़ा पार हो जाएगा उत्तर है सदा ध्यान रहे कि हमें इश्वर्ये संग में रहना है तो भी बेड़ा पार हो जाएगा अगर संग दोश में आये संशय आया तो बेड़ा विशय सागर में दूब जाएगा बाप जो समझाते है उसमें बच्चों को जरा भी संशय नहीं आना चाहिए बाप तुम बच्चों को आप समान पवित्र और नौलिजफल बनाने आये है बाप के संग में ही रहना है धारना के लिए मुख्य सार है तहला जो बात बीत गई उसका चिंतन नहीं करना है अब तक जो कुछ पढ़ा उसे भूलना है एक बाप से सुनना है और अपने ब्राम्भण कुल को सदायाद रखना है दूसरा पुरा निश्चे बुद्धी होकर रहना है किसी भी बात में संशय नहीं उठाना है इश्वर ये संग और पढ़ाई कभी भी नहीं छोड़ना है वरदान है रोहानी माशूक की आकर्शन में आकर्शित हो महनत से मुक्त होने वाले रोहानी आशिक भवर माशूक अपने खोए हुए आशिकों को देख खुश होते हैं रोहानी आकर्शन से आकर्शित हो अपने सच्चे माशूक को जान दिया पालिया ये थार्थ ठिकाने पर पहुच गए जब ऐसी आशिक आत्माई इस महबबत की लकीर के अंदर पहुचती है तो अनेक प्रकार की महनत से छूट जाती हैं क्योंकि यहां ग्यांत सागर के सनही की लहरे शक्ती की लहरे सदा के लिए रिफ्रेश कर देती हैं यहां मनुरंजन का विशीश स्थान मिलने का स्थान आप आशिकों के लिए माशूक ने बनाया है स्लोगन है एकान तवासी बनने के साथ साथ एक नामी और एकोनामी वाले बनों आम शादे आम मनेल एकान की ने तमेँ कर दूएदा, यामी और एक लिए पेB Hmジャ